दिसंबर महीने के समाप्त होने में अब महज 16 दिन बचे हुए हैं। इन बचे 16 दिनों में देश के कुछ हिस्सों में 10 दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। आज और कल पूरे देश में बैंक कर्मचारियों की हड़ताल है। ऐसे में आम लोगों को बैंकिंग के कामकाज निपटाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। रिपोर्ट के अनुसार अलग अलग सरकारी बैंकों के करीब 9 लाख कर्मचारी सार्वजनिक क्षेत्रों के दो बैंकों के निजीकरण के सरकार के कदम के विरोध में आज से हड़ताल पर हैं। भारतीय स्टेट बैंक सहित अधिकांश बैंकों ने पहले ही अपने ग्राहकों को चेक क्लियरेंस और फंड ट्रांसफर जैसे बैंकिंग कार्यों के प्रभावित होने को लेकर आगाह कर दिया था। अखिल भारतीय बैंक अधिकारी परिसंघ के महासचिव सौम्य दत्ता ने कहा कि बुधवार को अतिरिक्त मुख्य श्रम आयुक्त के समक्ष सुलह बैठक विफल रही, इसलिए बैंक यूनियन हड़ताल कर रही है। बैंक यूनियंस ने बैंकों के प्रस्तावित प्राइवेटाइजेशन के खिलाफ दो दिन की हड़ताल का आह्वान किया। इस दो दिवसीय हड़ताल के चलते पूरे देश में बैंकों के ब्रांच आज यानी कि 16 दिसंबर और 17 दिसंबर को बंद रहने वाले हैं। इसके अलावा 19 दिसंबर को रविवार की छुट्टी के चलते बैंक बंद रहेंगे। इस तरह पूरे देश में इस सप्ताह बैंक तीन दिन तक बंद रहने वाले हैं। स्थानीय अवकाश के चलते मेघालय में शनिवार अठारह दिसंबर को भी बैंक बंद रहने वाले हैं। शनिवार को यू सोसोथाम की बरसी है, इसके चलते मेघालय में बैंकों का कामकाज बंद रहेगा। यानी कहा जा सकता है कि जितने भी बैंक के काम हैं वो अगर आपने निपटा लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं निपटा पाए हैं किसी कारणवश तो आपको इस सप्ताह इंतजार करना होगा। अगले सप्ताह ही बैंकों का काम आप कर सकते हैं, क्योंकि बैंक कर्मचारी जो हैं वो हड़ताल पर हैं। दो दिन की हड़ताल बताई जा रही है। Privatisation को लेकर ये बैंक कर्मचारी जो हैं वो इसका विरोध कर रहे हैं सरकार के इस कदम का। इसमें सबसे ज्यादा जो स्टेट बैंक है वो नजर आ रहा है। तो स्टेट बैंक के जितने भी ब्रांच है वो पूरी तरह से बंद रहने वाली है। जो कर्मचारी हड़ताल पर रहेंगे और पहले ही आगाह कर दिया था बैंक ने, ताकि चेक का जो काम है और जो फंड ट्रांसफर का काम है लोग पहले ही करा सके। लेकिन जो लोग रह गए हैं उनके लिए अब मुसीबत हो सकती है, क्योंकि सप्ताह कोई काम बैंक में नहीं होगा।